भगवान विश्णु में गरुड को अपना वाहन क्यों बनाया? गरुड और उसकी मा विंता को सांपो की मा और उसकी मौसी को कद्रू ने बंदी बना लिया लिया सांपो ने उन दोनों को छोड़ने के लिए एक शर्त रखी शर्त थी कि अगर गरुड इंद्र को प्राजित करके उससे अमरित से भरा कलश ले आता है तो वे उने छोड़ दे गरुड ने इंद्र को हरा कर उससे अमरित प्राप्त कर लिए इंद्र ने गरुड से प्राथना की कि वो ये अमरित सांपों को ना दे गरूर अमरिद सापों के पास ले आता है और उन्हें इसे ग्रहन करने से पहले स्नान करने की सलाह देता है जब सभी सर्प स्नान कर रहे होते हैं इंदर वहां आकर अमरिद ले जाता है सांप हाथ मलते रह जाती क्योंकि उन्होंने गरोड के सामने अमरित लाने की शर्ट रखी थी ना कि उसकी रक्षा करने की सांपों को अपनी मूर्खदा का हैसास होता है लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी शर्ट के अनुसार सर्पों को गरोड और उसकी माविंता को मुक्त करना पड़ता है भगवान विश्णु ने गरोड की इसी वीरता और बुद्धी मता से प्रसन होकर उससे अपना वाहन बना लिया